हेलो नमस्कार दोस्तों, अभी Israel और hamas का वार चल रहा है। इसमें Israel ने ऐसा एक्यूज किया है hamas को कि उन्होंने ह्यूमन शील्ड और forced displacement दो टर्म आया है। इसमें हम देखेंगे कि इसके war crime में, war crime का एक वीडियो मैं बनाया हूँ, एक देख लीजिएगा। इंटरनेशनल humanitarian लॉ के तहत war crime और जेनेवा कन्वेंशन, ये सारी चीज़ मैंने बताया हूँ। So war crime means IHL के अंतर्गत ह्यूमन शील्ड और forced displacement को कैसे देखा जाता है। First what is the human shield and force displacement क्या है। First we will see why it is in the news, क्यों यह न्यूज में है। ऐसा United Nation president Joe Biden ने ऐसा एक्यूज किया, ऐसा दोषारोपण किया है in the Palestinian militant group Hamas. Hamas पर भी एक वीडियो हो, व्हाट इज द hamas, इसको भी आप देखेंगे तो क्लियर हो जाएगा एक्चुअली hamas क्या है और इसका जन्म कैसे हुआ। सो, उन्होंने about for using innocent Palestine as a human shield, उन्होंने ऐसा किया है कि पैलेस्टाइनियन मिलिटेंट ग्रुप जो है वह hamas को, hamas है जो पैलेस्टाइनियन सिविलियन को एक ह्यूमन शील्ड की तरह यूज कर रहा है। ह्यूमन शील्ड मीन्स होता है, ह्यूमन शील्ड मीन्स मानव ढाल, मानव ढाल की तरह उन्होंने यूज कर लिया है। एक्चुअली यह दोषारोपण द प्रेसिडेंट लगाया। Actually Israel also long accused, बहुत पहले से ही hamas को, hamas को ऐसा दोषारोपण लगाया गया कि वह ह्यूमन शील्ड का इस्तेमाल करते हैं इन द वार और targeting for the targeting civilian and hiding behind also civilian, civilian के पीछे छुपते हैं और वार करते हैं। क्लियर। सो, uh, अब हम इस वीडियो में देखेंगे कि actually what is the human shield, what is the force displacement also एक टर्म आया है, और यह international humanitarian law IHL के तहत इसको किस रूप में देखा जाता है। तो first we will see what what is the human shield, मानव ढाल क्या है। देखिए ह्यूमन शील्ड, ह्यूमन शील्ड यानी मानव ढाल, या IHL, IHL means international humanitarian law, इसमें बताया गया है कि यह, यह विथ रेस्पेक्ट टू सिविलियन और प्रोटेक्टेड पर्सन हुज प्रेजेंस और movement is aimed to from, to immune from military operation. यहाँ देखिए, यहाँ पे क्या होता है, जैसे Israel बाइडन ने बोला है कि hamas क्या करते हैं, अपने सिविलियन को सामने रख देते हैं, जो उनके मिलिट्री को Israel या अदर मिलिट्री इस्तेमाल, वार नहीं करते सिविलियन पर, चूँकि यह war crime है अंडर द IHL. कई बार होते हैं कि वह किसी और Israel के सिविलियन को भी सामने एक ढाल बना के रख लेते हैं, क्लियर। सो ऐसा डिफिनीशन दिया गया है IHL में। Clear, means protected person do not literally have to be used as the protective shield, यानी उसको प्रोटेक्टिव शील्ड की तरह यूज किया जाता है, जबकि वह पर्सन जो है वो उनको पता ही नहीं होता है कि उसको शील्ड की तरह यूज किया जा रहा है या ढाल की तरह यूज किया जा रहा है। क्लियर, ढाल की तरह यूज किया जा रहा है। जबकि ऐसा जेनेवा कन्वेंशन, जेनेवा कन्वेंशन के तरह इंटरनेशनल लॉ आते हैं, इसके अलावा बहुत सारे लॉ आते हैं जो इंटरनेशनल war crime को प्रोटेक्ट करते हैं। war crime के वीडियो में थोड़ा सा डिटेल्स बताया हूँ। IHL ऐसा नहीं कि वह ह्यूमन शील्ड को ही प्रोटेक्ट करता है, ये प्रोटेक्ट करते हैं सिक पर्सन के, वाउंडेड पर्सन को जो घायल है, शिपरेक्ड पर्सन को, जो होस्टाइल, होस्टाइल है, होस्टिलिटी को, प्रिजनर्स ऑफ वार, इन सारे को ही IHL प्रोटेक्ट करते हैं, इन सारे को IHL प्रोटेक्ट करते हैं। अब हम देखेंगे कि एक्चुअली ह्यूमन शील्ड का IHL में क्या दिया गया है, एक्चुअली ह्यूमन शील्ड के बारे में IHL में क्या दिया गया। देखिए कैसे ह्यूमन I H, IHL, अ, कैसे ह्यूमन शील्ड को देखता है, मानव ढाल को देखता है। क्लियर, देखिए clearly human shield, use of the human shield is a war crime, considered a war crime, war crime इसको कंसीडर किया जाता है और बैंड है एज द रूल ऑफ 1907, मीन्स संतानवे रूल के तहत, IHL संतानवे रूल के तहत ह्यूमन शील्ड बैन है। अब कोई आपसे पूछे कि ह्यूमन शील्ड बैन और नॉट, तो human shield is ban under the rule of 97 of IHL international humanitarian law. Clear. और यह प्रोहिबिटेड है, अ, टारगेट अटैक ह्यूमन शील्ड, सारे चीज़ प्रोहिबिटेड है। But in the case of Gaza में थोड़ा सा, गाजा एक बहुत छोटा सा स्ट्रिप है, आपने देखा होगा, इसमें मैं बहुत सारा वीडियो भी बनाया हूँ। इसमें बहुत सारे पॉपुलेशन आता है, डेंसिटी बहुत ज़्यादा है, इस स्ट्रिप का डेंसिटी बहुत ज़्यादा है। क्लियर। तो यहाँ पे है जो ट्रिप में ह्यूमन hamas जो कंबटेंट है वह सिविलियन को डेंजर में रखेंगे ही रखेंगे, कैसे वो, अ, इस, इस डेंसिटी से पार पाएँगे। तो यहाँ पे जो ह्यूमन शील्ड जो है ना, एक ह्यूमन शील्ड तो है, लेकिन यहाँ पे उनको मजबूरी है ह्यूमन शील्ड का इस्तेमाल करना, क्योंकि इतना ज़्यादा पॉपुलेशन है कि वहाँ पे वो मिलिटेंट ग्रुप है तो ह्यूमन शील्ड रखेंगे। और दूसरी बात, मिलिटेंट ग्रुप किसी भी मजबूर आदमी को मिलिटेंट बनाते हैं तो ये ह्यूमन शील्ड इस्तेमाल करते हैं, ये मानव बम वगैरह इस्तेमाल ये भी करते हैं। क्लियर। सो ह्यूमन ऐसा बोला गया कि hamas जो है इंटेंशनली सिविलियन और सिविलियन होम को मिलिट्री पर्पस के लिए यूज करते हैं। क्लियर, मिलिट्री पर्पस के लिए यूज करते हैं और ऐसे Israel के लिए भी यूज करते हैं, अभी यूज कर रहे हैं। क्लियर। अब यहाँ पे आता है forced displacement क्या होता है। देखिए displacement is the different thing. Displacement means जैसे आप देखते हैं, जैसे कोई यहाँ पे आपत्ति आया तो सरकार बोलता है कि यहाँ के सिविलियन को खाली कर दिया जाए, यहाँ से हटा दिया जाए। जैसे जैसे कोई अगर सुनामी टाइप, कोई अगर, अ, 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 सुनामी टाइप का कुछ आता है या, अ, किसी तरह का कोई आपदा आता है, बाढ़ आता है या कोई, है ना, तो यहाँ से displacement कर दिया जाता है। लेकिन displacement का होता क्या है कि displacement के बाद आपको ए-, एक सुरक्षा सिक्योरिटी प्रदान किया जाता है, साथ ही आपको दूसरे जगह पर वो सारी सुविधाएँ प्रदान की जाती है जो मौलिक सुविधाएँ हैं। That is called displacement. अब यहाँ पे एक जो वर्ड इस्तेमाल कर दिया गया forced displacement. Forced displacement में क्या होता है, ये तो सिक्योरिटी नहीं दी जाती है, और दूसरी बात कि यह displacement का टाइम बहुत कम होता है। जैसे अब नाइन्टी सेवन अक्टूबर को जब Israel ने हमला किया, सॉरी hamas ने हमला किया Israel पे, तो Israel तुरंत ऑर्डर दिया क्या कि आप हंड्रेड ऑफ थाउजेंड सिविलियन जो इवैक्यूएट होने जाए, इवैक्यूएट माने वहाँ से, वहाँ से खाली कर दे northern Gaza को 24 आवर में। क्यों? क्योंकि वहाँ पे हम हमला करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे जो 24 आवर में इतने thousand, hundred of thousand people displacement करेंगे और उनको बताया नहीं गया कि, कि कहाँ जाएँगे, क्या सिक्योरिटी है, किस तरह का व्यवस्था है, क्या वो रिटर्न होंगे कि नहीं होंगे। So that is called what? That is called force displacement. Force displacement. अब forced displacement जो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट है जो कि यह लागू कराता है क्या, international humanitarian law को लागू कराने का जिम्मेदारी इसी पे है, इसके साथ ही जेनेवा कन्वेंशन भी है। इन्होंने बोला कि displacement ऑफ सिविलियन पॉपुलेशन, किसी भी तरह का कन्फ्लिक्ट हो या वार हो तो सबसे पहले सिक्योरिटी इन्वॉल्व होना चाहिए उस सिविलियन का, और यह मिलिट्री का इंपरेटिव होता है, एक दायित्व होता है कि उनको सारी चीज़ें प्रदान की जाए जिन जो उनको डिमांड है, जो उनकी डिमांड है। Clear? That is called force displacement. That is called force displacement. Displacement is not wrong things. कभी आपदा होती है, किसी तरह का कुछ होता है तो displacement करना चाहिए, बट displacement के साथ सिक्योरिटी एंड displacement के साथ ऑल्सो दैट इज रिटर्न होने के उनकी मौलिक सुविधाओं को प्रदान करना। अगर ये सब नहीं है और बहुत कम टाइम में displacement करना, that is called force displacement. अब हम देखते हैं कि IHL के अंतर्गत, international humanitarian law के अंतर्गत यह displacement क्या है। देखिए, International Committee of Red Cross, हम बताएँ आपको कि international humanitarian law एक बंच ऑफ लॉ है ना। तो International Committee of Red Cross, Norwegian Refugee Council, ये दोनों डिस्क्राइब करते हैं कि forcibly transfer of civilian is the unlawful, यह कानूनी <coughs> अपराध है, अनलॉफुल है। क्लियर। अब देखिए Israel मिलिट्री 1.2 मिलियन सिविलियन को जो northern Gaza में है उनको बोला कि भाई 24 आवर में आप खाली कर दो, जबकि कोई उनको सेफ्टी की गारंटी नहीं है, किसी तरह का उनको रिटर्न होने की गारंटी नहीं है, कब आएंगे कहाँ आएंगे, ये कुछ नहीं व्यवस्था की गई। तो यह war crime है, यह IHL के तहत war crime है। अब यहाँ पे एक और टर्म आता है इवैक्यूएशन। इवैक्यूएशन और displacement. अब evacuation, displacement and force displacement, तीनों चीज में थोड़ा थोड़ा अंतर है। इवैक्यूएशन होता है किसी भी चीज को टेम्पररी आप इवैक्यूएट कराइए, फिर वहां पे आ जाएंगे, है ना। जैसे किसी तरह का कोई आपदा आती है, किसी तरह का कुछ, जैसे बाढ़ आता है या कुछ इस तरह का हो जाता है, तो वहाँ पे क्या होता है, टेम्पररी इवैक्यूएट करा दिया जाता है सारे सिविलियन को, बाद में ठीक होने के बाद उनको वहाँ पे ले दिया जाता है। क्लियर। displacement थोड़ा सा टाइम ज़्यादा होता है displacement में, लेकिन यहाँ भी सिक्योरिटी दे दी जाती है और यहाँ भी मौलिक सुविधाएं दी जाती है और टाइम दिया जाता है। जैसे आपने कोरोना में देखा होगा <coughs> displacement किया गया, हालांकि कम टाइम था लेकिन displacement किया गया, जबकि सिक्योरिटी दिया गया, उनको खाना पीना दिया गया, हर चीज़ की व्यवस्था, ट्रेन की व्यवस्था की गई, है ना। forced displacement क्या होता है, टाइम कम दिया जाता है, किसी तरह का कोई मौलिक सुविधा, रिटर्न होने की सुविधाएं नहीं दी जाती है, या वह कहाँ जाएंगे ये भी नहीं बताया जाता। So that is called force displacement. तो यह अपराध है war crime के तहत under the international humanitarian law, under the. अब इसमें पीटी और मेंस का क्वेश्चन बन सकता है UPSC में। Human shield and force displacement, force displacement is the war crime under the international humanitarian law, why, discuss. So ये सारी चीजें आप यहाँ पे मेंशन करेंगे। क्या forced displacement, evacuation और displacement में क्या अंतर है, what is the difference between evacuation, displacement and force displacement. So in that way questions may be asked in your paper. Clear, may be asked in your paper. So, uh, this is all about the news. If you like this video please subscribe it, क्योंकि यही मोटिवेट करता है मुझे इस तरह का वीडियो और बनाने में। और लाइक it, like करेंगे तो यह वीडियो हर जगह सर्कुलेट UPSC के एल्गोरिथम करेगा, सॉरी यूट्यूब का एल्गोरिथम करेगा, हर जगह UPSC यहाँ मुंह में आता है ना, सो, uh, करेगा। So thank you, have a good day and happy learning. Thank you.